Hello friends, this is Chetan. News ये है कि China का जहाज जो Pakistan जा रहा था उसे भारत द्वारा जब्त करने के बाद Pakistan का रिएक्शन सामने आया है, जिसमें Pakistan ने India के ऊपर ये एलिगेशन लगाए हैं कि भारत हमारे ऊपर अत्याचार कर रहा है, भारत इस तरह की मनमानी नहीं कर सकता। समझेंगे क्या है पूरा इशू, भारत ने इस जहाज को सीज क्यों किया और Pakistan ने इस पर और क्या-क्या कहा, बहुत कुछ डिस्कस करेंगे। एक्चुअली बात यह है कि 9 जनवरी को एक कमर्शियल शिप CMA चीन के शेकू पोर्ट से चला था। ये Pakistan के कराची बंदरगाह की तरफ जा रहा था, जहां पर कॉस्मोस इंजीनियर नाम की कंपनी को ये सामान डिलीवर होना था। और 22 जनवरी को ये जहाज मुंबई के न्हावा शेवा पोर्ट, जिसे हम जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह कहते हैं, वहां पर पहुंचा और भारत के कस्टम विभाग के अधिकारियों ने खुफिया सूचना पर इसे जब्त कर लिया। जब्त इस आधार पर किया गया कि चीन और Pakistan के बीच हथियारों का अवैध व्यापार हो रहा है। इसके लिए डीआरडीओ की एक टीम बुलाई गई। इस टीम ने पूरे जहाज का निरीक्षण किया और इस बात की पुष्टि की कि जहाज पर जो सीएनसी मशीन है, जिसे हम कंप्यूटर न्यूमेरिकल कंट्रोल कहते हैं, उनका यूज Pakistan अपने मिसाइल प्रोग्राम में कर सकता है। जहाज से जुड़े डॉक्यूमेंट्स ये बता रहे थे कि सामान शंघाई के JXE लॉजिस्टिक कंपनी से भेजा गया था, जो सियालकोट में Pakistan wings private limited company में पहुंचने वाला था। लेकिन जांच के बाद हमारे जो सुरक्षा अधिकारियों ने ये बताया कि इस जहाज पर बाईस हजार किलो से ज्यादा सामान था और इसे China की माइनिंग कंपनी ने भेजा था और ये Pakistan की कॉस्मोस इंजीनियरिंग कंपनी में पहुंचने वाला था। फ्रेंड्स, Pakistan की कॉस्मोस इंजीनियरिंग कंपनी एक डिफेंस सप्लायर है। मार्च 2022 में Pakistan इटली से भी थर्मो इलेक्ट्रिक सामान खरीदने की कोशिश कर रहा था, जिसमें भी कॉस्मोस इंजीनियरिंग शामिल थी और तभी से India ने इस कंपनी की हरकतों पर नजर रखना शुरू कर दी थी। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं एक बात ऐड करना चाहूंगा कि जो सीएनसी मशीन होती है वो वासेनार व्यवस्था के अंतर्गत आती है। लेकिन सवाल ये है कि आखिर ये क्या बला है। देखिए, वासेनार व्यवस्था एक ऐसा सिस्टम है जिसका उद्देश्य traditional weapons and dual use of goods and technology, Hindi में कहें तो हथियार और दोहरे उपयोग वाली चीजों और टेक्नोलॉजी की इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करके ट्रांसपेरेंसी को इंश्योर करना है। यानी एक व्यवस्था है जो ये देखती है कि दो तरीके से उपयोग होने वाली कोई चीज का यूज कोई परमाणु हथियार बनाने के लिए तो नहीं कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल, जो सीएनसी मशीन है उनका यूज ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री, कंस्ट्रक्शन इनमें भी किया जाता है और इसका use AK forty seven guns, missiles और परमाणु हथियार इन सभी को बनाने में भी किया जाता है, क्योंकि ये मशीन बहुत सटीक, दक्ष और स्थिर मानी जाती है। और चाहे मिसाइल बनाना हो, परमाणु हथियार बनाने हो या कोई सी गन बनाना हो, इन्हीं फैक्टर पे तो डिपेंड करती है। भारत इस wassenaar arrangement का मेंबर है, जो परमाणु हथियारों के प्रसार को रोकने और देखरेख करने वाली संस्था है। 1996 में इसे बनाया गया था। इस व्यवस्था में होने के चलते भारत को ऐसी इलीगल एक्टिविटी की रिपोर्ट वासेनार सचिवालय को देनी पड़ती है। लेकिन Pakistan को ये बात दिल पे लग गई और इमोशनल होकर India पे एलिगेशन लगा दिए। और वो क्या Pakistan का कहना है कि Pakistan कमर्शियल गुड्स की जब्ती में भारत की मनमानी की निंदा करता है। कराची की एक कंपनी चीन से कल पुर्जे बनाने की मशीन इंपोर्ट कर रही थी और वो ऑटोमोबाइल कंपनी को पार्ट सप्लाई करती है। ये सिंपल सा मामला है, जो मशीन मंगाई गई है उससे ये साबित होता है कि ये सिविलियन सप्लाई से जुड़ा मसला है। इस तरह की कार्यवाही फ्री ट्रेड में बाधा डालती है और ये अंतर्राष्ट्रीय कानूनों और नियमों के खिलाफ है। चीन के विदेश मंत्रालय की तरफ से भी ये बयान निकल कर आया कि जो मशीन सप्लाई की गई थी वो पुर्जे बनाने में इस्तेमाल होती है, वो किसी मिलिट्री इक्विपमेंट में इस्तेमाल नहीं की जा सकती। लेकिन शी जिनपिंग जी, अगर इसका यूज मिलिट्री इक्विपमेंट बनाने में नहीं किया जाता तो फिर इसे wassenaar arrangement के तहत निगरानी में क्यों रखा जाता है? फ्रेंड्स, उत्तर कोरिया ने भी अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम में सीएनसी मशीन का यूज किया था, जो ये दिखाता है कि ये गुड्स, ये मशीन, ये टेक्नोलॉजी डुअल पर्पस से यूज की जाती है, दोहरे उद्देश्यों से यूज की जाती है। फ्रेंड्स, भारत द्वारा ये जब्ती इसलिए भी जरूरी है कि इनके आतंकवादियों के पास इतने आधुनिक हथियार कैसे होते हैं, आखिर कहां से आते हैं इनके पास? ए के फोर्टी सेवन गन्स तो ऐसे लेकर घूमते हैं जैसे कि कोई पान मसाला। बड़ा सवाल ये भी है कि Pakistan के पास भारत से ज्यादा परमाणु हथियार कैसे हैं, ये कैसे पॉसिबल हो रहा है? फ्रेंड्स, यही वो बातें हैं जो हमें समझनी होगी कि China और Pakistan के बीच सिविलियन ट्रेड के नाम पर हथियारों की इलीगल एक्टिविटी होती है, अवैध खरीद फरोख्त होती है, जो कि इंटरनेशनल लॉ का क्लियर वायलेशन है। भारत को इसी तरह की सतर्कता बरतने की जरूरत है ताकि चीन और Pakistan के इन हरकतों पर लगाम लगाई जा सके। सो आज के लिए इतना ही। Thank you.